Hello everyone, welcome to Digi Classroom. This is Heena. तो आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा लेक्चर 10, जो कि है Practice Exercise. इन 20 क्वेश्चंस के अंदर जितना Inequality में हमने पढ़ा है पिछले 9 लेक्चर्स में वो सब कवर हो जाएगा। बट फ़र्क इतना है कि हम जो क्वेश्चंस ले रहे थे उसमें हम सिर्फ दो कॉन्क्लूजन्स लेते थे, ठीक है। तो अब दो कॉन्क्लूजन्स वाला क्वेश्चन भी होगा, चार वाला भी होगा और कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस भी होंगे। और आपको ये फ़र्क मैं समझाऊंगी कि जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो, क्वेश्चन सॉल्व होने के बाद जब आपको ऑप्शंस दिखाई देते हैं तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हो कि सी एन डी आएगा या नन फॉलोज आएगा, नन ऑफ these आएगा, इन सब में क्या फ़र्क है, कब कौन सा आंसर लेना चाहिए। ये लेक्चर ख़त्म होने के बाद आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी इन सब बातों के बारे में। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इजी क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, धीरे धीरे हम थोड़ा अ, अच्छे क्वेश्चंस लेंगे जिसमें फ-, दो से ज़्यादा कॉन्क्लूजन्स होंगे, और लास्ट के जो 5 क्वेश्चंस हैं वो थोड़े डिफरेंट पैटर्न के हैं, वो अभी तक हमने अपने 9 लेक्चर्स में कवर नहीं किया, बट कुछ नया नहीं है, थोड़ा सा अलग तरीके से क्वेश्चन को पूछा है, ठीक है। तो प्लीज़ ध्यान से देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो जैसे ही हम कोई नया क्वेश्चन लेके आते हैं, मतलब जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन है, तो आप प्लीज़ वीडियो को पॉज करें और खुद से सॉल्व करें और फिर अपना आंसर जो है वो मैच करें कि सही आ रहा है या गलत आ रहा है, ताकि आप मेरे साथ इसकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर सकें और आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि जो 9 लेक्चर्स में पढ़ा वो समझ भी आया था या नहीं आया था, ठीक है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो इस, अ, जो पहले 5 क्वेश्चन है उसमें मैंने, अ, दो ही कॉन्क्लूजन्स लिए हैं, ठीक है। अ, तो हम स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट कॉन्क्लूजन है वो है H is greater than L. अ, हमारी स्टेटमेंट में अगर मैं देखूं तो H और L में रिलेशन है, वो भी ग्रैंडफादर का, तो H is greater than L। तो हमारा फर्स्ट कॉन्क्लूजन क्या है, बिल्कुल सही है। सेकेंड कॉन्क्लूजन की बात करते हैं जिसमें बोला गया है K is greater than T। तो K is greater than T, तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं तो K और T में रिलेशन नहीं है क्योंकि K और T के बीच में डिफरेंट फैमिली है, ठीक है, तो रिलेशन नहीं बनेगा। तो हमारा सेकंड हो गया गलत। अब इन ऑप्शंस में से मार्क करना है, only one follows, only two, either, neither and both. तो हमारा सिर्फ पहला सही आया है, इसलिए इसका आंसर आएगा ए, ठीक है। आंसर क्या आ गया इसका, ए आएगा।
आगे बढ़ते हैं सेकेंड क्वेश्चन में। सेकेंड क्वेश्चन वही सेम पिछले वाले ही आंसर्स आपको मार्क करने हैं, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा कंक्लूजन है, बात हो रही है जी और पी की। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं जी और पी में तो येस रिलेशन है, ग्रैंडफादर का ही है, तो G is less than P. Yes, first conclusion हो गया हमारा बिल्कुल सही। तो अगला बोलता है G is less than J. G और जे में अगर मैं देखूं तो रिलेशन है, ग्रैंडफादर का रिलेशन है और G is less than J है, तो सेकंड भी हमारा ठीक हो गया। तो अगर मैं अपने ऑप्शंस में देखूं तो मेरे दोनों कंक्लूजन सही हुए, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग मेरा आंसर आएगा ई, मतलब बोथ कंक्लूजन वन एंड टू, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो ई आ गया। ओके, प्लीज़ खुद से करेंगे, वीडियो पॉज करेंगे, ठीक है। ओके, थर्ड हमारा क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट हमारे कंक्लूजन में बात हो रही है ई और एस की। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं ई और एस में, तो फैमिली जो है वो डिफरेंट हो गई है, जिसकी वजह से ई और एस में कोई रिलेशन नहीं बनेगा। तो फर्स्ट कंक्लूजन हमारा रॉन्ग है। सेकंड अगर मैं चेक करूं तो बात हो रही है भाई एस और एन में। ओके, तो अगर मैं चेक करूं मेरी जो स्टेटमेंट है एस और एन, वेट चेक करूं अगर मैं एस और एन, तो एस और एन में यस बिल्कुल रिलेशन है और सीधा सीधा चिल्ड्रन का ही रिलेशन बन रहा है, मतलब एस इक्वल्स टू एन, और यही इसने दिया है, तो सेकंड क्या हो गया हमारा, सही हो गया। तो अगर मैं अपने ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखूं तो मेरा सिर्फ सेकंड सही है, मतलब मेरा आंसर आएगा बी, ओनली कंक्लूजन सेकंड, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारा भाई बी हो गया, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, fourth question. Okay, first conclusion में बोल रहा है वाई और एम की बात करता है। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखती हूँ तो वाई और एम में डायरेक्ट रिलेशन है और बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है कि चाइल्ड का रिलेशन आ रहा है, ये ग्रैंडफादर दे रहा है, तो मेरा फर्स्ट कंक्लूजन बिल्कुल गलत हो गया। सेकेंड कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं। सेकेंड कहता है O is greater than S. O और एस में अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में रिलेशन देखूं तो भाई फैमिली डिफरेंट हो रही है, ध्यान से देखो फैमिली डिफरेंट हो रही है, तो ओ और एस में रिलेशन नहीं होगा। तो मेरे दोनों कॉन्क्लूजन्स गलत हो गए, दोनों गलत हो गए, मतलब अगर मैं अब अपने ऑप्शंस को देखूं तो मेरा आंसर आएगा नाइदर वन नोर टू।
तो फोर्थ का आंसर आ गया यहाँ पर डी आ गया। ठीक है भाई, समझ आ रहा है सबको? ठीक है, प्लीज़ वीडियो पॉज करें, बस समझे नहीं, समझाया तो मैंने पिछले लेक्चर्स में भी है आपको, तो जब भी कोई नई बात आएगी वो सिक्स्थ वाले क्वेश्चन से स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि वहाँ मैं आपको बताने वाली हूँ कि सी एंड डी क्या होता है, none is none is true क्या होता है, नन फॉलोज क्या होता है, उसमें दो से ज़्यादा कॉन्क्लूजन्स है। बट फर्स्ट फाइव में आपको समझने वाला कुछ नहीं है क्योंकि आप ऑलरेडी ये पढ़ चुके हो। तो प्लीज़ वीडियो पॉज करें और फाइव क्वेश्चंस के आंसर्स चेक करें। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। तो हमारा फिफ्थ जो है उसमें फर्स्ट कंक्लूजन में बात हो रही है सी और यू की। अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट सी और यू में रिलेशन है C is greater than equals to U, means C और यू में रिलेशन है फादर का, बट फर्स्ट कंक्लूजन में रिलेशन दिया है ग्रैंडफादर का, इसलिए फर्स्ट कंक्लूजन हो गया गलत। सेकंड में बात करें तो फिर से सी और यू की ही बात है, रिलेशन है फादर का, दिया है चिल्ड्रन का, सी और यू, इसलिए सेकंड कंक्लूजन भी गलत हो गया। बट यहाँ एक आइदर और केस का जो कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो सकता है कि अगर फादर वाला रिलेशन हो और इन दोनों वेरिएबल्स को दो कंक्लूजन्स में, सॉरी दोनों सॉरी इस सिंबल के जो दो सिंबल्स हैं उनको अलग-अलग दो डिफरेंट कंक्लूजन्स में दे दिया जाए तो आइदर और बनता है। तो ये दोनों गलत तो हैं बट ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे, आइदर और। मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो है सी, आइदर वन और टू। क्लियर हो गया। अब हम बढ़ रहे हैं भाई अगले क्वेश्चन में, सिक्स्थ क्वेश्चन। अब दो कंक्लूजन्स नहीं है, अब चार कंक्लूजन्स है, सिक्स टू टेन तक की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। तो अब बहुत ध्यान से समझना, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे सिंपल तरीके से, बट मैं वो बातें साथ साथ क्लियर करती जाऊंगी जब मैं ऑप्शंस मार्क करूंगी कि मैंने इस ऑप्शन को क्यों लिया, सी एंड डी को क्यों नहीं लिया, नन ऑफ these को क्यों लिया। क्लियर? तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्वेश्चन के साथ साथ वो बातें मैं यहाँ पर क्लियर करने वाली हूँ। तो स्टार्ट करते हैं हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन। अब सबसे पहले हमें बनानी पड़ेगी स्टेटमेंट, क्योंकि स्टेटमेंट जो है वो कनेक्ट नहीं है, तो फटाफट स्टेटमेंट बना लेते हैं। फर्स्ट वाले को एज it is रखना है, J is greater than equals to A greater than D equals to E. Okay, second में अगर मैं देखूं तो जो मेरा कॉमन वेरिएबल है वो है ए, ए के साथ एल भी कनेक्ट है और ए के साथ एम भी कनेक्ट है, और मैं ए के साथ दो कनेक्शन भी कर सकती हूँ, एक ऊपर कनेक्शन कर सकती हूँ और एक नीचे। तो जब ए से एल कनेक्ट है तो ए की साइड ग्रेटर आना चाहिए, ए की साइड ग्रेटर आना चाहिए, और जब मैं ए को एम से कनेक्ट करती हूँ तो ए की साइड लेस आना चाहिए। तो ये बन गई भाई हमारी स्टेटमेंट।
क्लियर? अब करना है कॉन्क्लूजन्स को चेक, ठीक है, फिर हम मेन बात पे आएंगे अपनी। कॉन्क्लूजन चेक करते हैं तो हमारा जो फर्स्ट कॉन्क्लूजन है वो है एम और जे के बीच में। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं तो एम और जे, देखो एम और जे में ध्यान से देखना, एम और जे में यही तो देखेंगे हम, यही तो एक स्टेटमेंट बन रही है हमारी। तो यहाँ अगर मैं देखूं तो ग्रेटर आया, लेस आया, फैमिली ही डिफरेंट हो गई। तो फर्स्ट कॉन्क्लूजन हमारा क्या हो गया भाई, गलत हो गया। फर्स्ट कॉन्क्लूजन क्या हो गया, गलत हो गया। सेकंड में आते हैं जिसमें बात हो रही है जे और एल की। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं तो जे और एल ये है, ठीक है, ये स्टेटमेंट है। तो अगर मैं देखूं तो ग्रेटर ग्रेटर, यस रिलेशन है, ग्रैंडफादर का है और ग्रेटर जे की साइड है, बिल्कुल ऐसा दिया है। तो सेकंड कॉन्क्लूजन बिल्कुल सही है हमारा। थर्ड कॉन्क्लूजन की तरफ बढ़ते हैं जिसमें बात हो रही है डी और एल की। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं तो ये है, ठीक है, ये स्टेटमेंट है। तो अगर मैं देखूं तो लेस ग्रेटर, या यहाँ से देखूं लेस ग्रेटर, तो फैमिली जो है वो डिफरेंट हो रही है, तो कोई भी रिलेशन नहीं होगा, इसीलिए हमारा थर्ड कॉन्क्लूजन क्या हो गया, गलत हो गया। क्या हो गया भाई, गलत हो गया। अब हम आते हैं अपने फोर्थ कॉन्क्लूजन पे। फोर्थ कॉन्क्लूजन में बात कर रहा है ई और एम की। किसकी बात कर रहा है, ई और एम की। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में ध्यान से देखूं ई और एम, तो ये है वो स्टेटमेंट। ई और एम को अगर मैं देखूं तो ये है, ठीक है। तो ई और एम में अगर मैं देखूं तो इधर से गई greater greater equal, yes relation तो भाई है इनके बीच में, रिलेशन भी ग्रैंडफादर का है और ग्रेटर एम की साइड आ रहा है और बिल्कुल ऐसा ही यहाँ पर हुआ है, इसलिए फोर्थ कॉन्क्लूजन हमारा सही हो गया। अब सुनो ध्यान से, हमारा सेकंड भी सही है, हमारा फोर्थ भी सही है। अब हम आते हैं हमारे ऑप्शंस पे। प्लीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर बहुत अच्छे से ध्यान देना है ऑप्शंस में। तो आंसर है ओनली सेकंड एंड फोर्थ, मतलब आंसर हो गया डी, ठीक है, इजी आंसर हो गया डी। बट अब मैं यहाँ पर ये समझा रही हूँ कि मान लो डी ऑप्शन होता ही नहीं, डी ऑप्शन अगर होता ही नहीं और ये चार आपके ऑप्शन होते A B C and D, तो आप क्या आंसर देते। अब अगर मैं इन चारों में देखूं तो इन चारों में कोई आंसर नहीं बन रहा है, तो हमारा आंसर बन रहा है नन ऑफ these.
क्लियर हुआ? अब देखो हमारा जो है सेकंड एंड फोर्थ ठीक है, अगर ये नन ऑफ दीज नहीं है, ये नहीं है, तो कोई आंसर नहीं होगा, क्योंकि नन इज ट्रू। हिंदी में क्या मतलब है नन इज ट्रू का? भाई इन चारों कॉन्क्लूजन्स में कोई भी सही नहीं है, बट हमारा तो सही था, कौन सा? सेकेंड एंड फोर्थ। तो नन ऑफ दीज मतलब आपके पास कुछ ना कुछ आंसर तो है, बट वो आंसर आपको ऑप्शन में नहीं दिया गया, तो आप बोलते हो इनमें से कोई नहीं, मतलब नन ऑफ दीज। क्लियर हुई बात? और नन इज ट्रू बोलते हो जब ये चारों के चारों कंक्लूजन क्या होते? गलत होते। क्लियर हुआ? फिर से रिपीट कर रही हूं मैं अपनी बात को, प्लीज ध्यान देंगे। देखिए एक होता है नन ऑफ दीज, मैं यहाँ दो बातें क्लियर कर रही हूँ, नन ऑफ दीज और एक होता है none is true. None is true मतलब क्वेश्चन में जितने भी कॉन्क्लूजन्स हों, दो चार छः आठ, सभी के सभी गलत हों, कोई आंसर ही नहीं है वहां पर, सब गलत ही हैं, तो नन इज ट्रू आंसर आता है। नन ऑफ दीज मतलब नन ऑफ दीज बहुत सारी चीज़ों में आ सकता है, बट इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बता रही हूँ कि आपके पास कोई आंसर है बट वो ऑप्शन में नहीं दी गया, तो पहली, पहला वहां पर आता है नन ऑफ दीज। ठीक है, तो मैंने बोला मैं इस डी ऑप्शन को हटा के डी ऑप्शन की जगह अगर नन ऑफ दीज रख दूं तो मेरा सेकंड सही था, मेरा फोर्थ सही था, तो मुझे सेकंड एंड फोर्थ वाला ऑप्शन मिलना चाहिए था। अब ए मत कर दीजिएगा only second is true, clear? ऐसा नहीं होता है, दो आंसर वो एक ही ऑप्शन में आपको मिलने चाहिए, जो कि नहीं मिले तो आंसर है बट आपने वैसा ऑप्शन नहीं दिया, तो उस केस में आंसर क्या आता है? नन ऑफ दीज। थोड़ा बहुत समझ आया? और, और बातें भी साथ साथ मैं क्लियर करूंगी बट क्वेश्चंस को लेके तभी समझ में आएगा। तो आगे बढ़ते हैं, हमारा क्वेश्चन सेवन। वीडियो पॉज करो पहले भाई, सिंपल तरीके से चेक करेंगे हमारे कंक्लूजन को, और इसमें हमें स्टेटमेंट को बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी वो कनेक्टेड है। तो हम आते हैं अपने फर्स्ट कंक्लूजन में जिसमें बात हो रही है एच और आर की। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं तो भाई एच और आर में रिलेशन है और फादर का है, तो इसने फर्स्ट में ग्रैंडफादर दिया है, इसीलिए फर्स्ट कंक्लूजन गलत है। सेकंड में बात हो रही है जेड और आर की, तो जेड और आर में रिलेशन तो है बट ग्रैंडफादर का है, इसने फादर दिया है, इसलिए सेकंड कंक्लूजन भी हमारा गलत हो गया। थर्ड में बात हो रही है एच और आर की, तो एच और आर में अभी हमने चेक किया था फादर का रिलेशन है, चिल्ड्रन दिया हुआ है, इसलिए थर्ड भी हमारा गलत हो गया।
फोर्थ कंक्लूजन पे जब हम आते हैं तो बात हो रही है Z और H की। तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में Z और H में रिलेशन देखूं तो यस रिलेशन तो है, रिलेशन है ग्रैंडफादर का और ग्रैंडफादर का है और ग्रेटर Z की साइड है, बट यहाँ हो गया भाई उल्टा, रिलेशन अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट है Z greater than H, but यहाँ दिया है Z less than H, तो इसीलिए फोर्थ भी क्या हो गया, गलत हो गया। अब गलत हो गया, अब आप फटाफट नन इज ट्रू मत कर दीजिएगा, एक आइदर और केस भी होता है, ठीक है। अगर आपको नहीं आता है तो लेक्चर थर्ड देख लीजिए, उससे समझ में आ जाएगा आइदर और कैसे लगाते हैं, पढ़ा चुकी हूँ। तो अब बता नहीं रही हूँ, डायरेक्ट बोल रही हूँ कि यहाँ फादर वाला रिलेशन है, लेस इक्वल को अलग अलग कर दिया गया, तो फर्स्ट और थर्ड में भाई क्या आ गया, आइदर और। ऑप्शन ढूंढते हैं, मेन बात जो समझानी है मुझे इस चैप्टर में, आइदर वन और थ्री नहीं है, ठीक है, ऑप्शन में नहीं है। अब अब ओनली वन, सॉरी, अब देखो ऑप्शन में नहीं है तो बी एक ऑप्शन है, सी एक ऑप्शन है, बट अभी मैंने आपको बताया भाई नन इज ट्रू तो बिल्कुल ही डिफरेंट होता है, कोई आंसर ही नहीं होता उस टाइम पे, तब नन इज ट्रू करते हैं। But you have the answer, कौन सा आंसर है आपके पास, आइदर और, तो आप नन इज ट्रू तो भाई वैसे भी नहीं कर सकते, तो आपका थर्ड ऑप्शन भी गया, फर्स्ट तो वैसे भी नहीं था, थर्ड भी नहीं हो, फोर्थ भी नहीं हो सकता, फिफ्थ भी नहीं हो सकता, बचा बी ऑप्शन, तो आपने इसको टिक कर दिया। बट मैं एक बात यहाँ पर बताना चाहती हूँ, मान लो कि मैं एक एफ ऑप्शन यहाँ ऐड कर दूँ और एफ ऑप्शन में ऐड कर दूँ सी एन डी, क्या ऐड कर दूँ भाई, सी एन डी, तो नन ऑफ दीज ना आंसर आता, तब सी एन डी आंसर आता। तो यहाँ से एक बात समझा रही हूँ, जब भी आपका आंसर आता है आइदर और में किसी क्वेश्चन में, सिर्फ आइदर और, कोई इंडिविजुअली सही नहीं, सिर्फ आइदर और, ठीक है, आइदर और आता है और वो ऑप्शन में मिल जाए तो पहली प्रेफरेंस उसी को ही देते हैं। मतलब अगर मुझे मेरे ऑप्शन में आइदर वन और थ्री मिल रहा होता तो बिना कुछ सोचे समझे मैं उसको कर देती, और वो नहीं मिलता तो दूसरी प्रेफरेंस हमेशा कांट बी डिटरमाइन की होती है। तो ठीक है, वो नहीं मिल रहा था इसीलिए हम उसको छोड़ दिया, बट अगर ये होता तो इसी को लेते सेकेंड नंबर पे। हाँ वो भी नहीं है तो नन ऑफ दीज क्या है भाई, कुछ नहीं मिल रहा तो नन ऑफ दीज कर दो, ये भी होता है नन ऑफ दीज का काम, तो इसलिए नन ऑफ दीज लिया है। बट एक्चुअल आंसर जो है वो आइदर और है, वो नहीं है तो second answer C and D है, वो नहीं है इसीलिए आंसर क्या लिया गया, नन ऑफ दीज। समझ आई बात? अब अभी तक जो छोटी छोटी बातें बताई मैं उसको रिपीट करती हूँ। मैंने बता दिया भाई नन ऑफ दीज, मैंने बता दिया नन इज ट्रू, मैंने बता दिया कांट बी डिटरमाइंड। क्या क्या बता दिया मैंने आपको, none of these, none is true, can't be डिटरमाइन। अब देखो नन ऑफ these भाई दो तरीके से आया, आपके पास कोई आंसर है बट वो ऑप्शन में नहीं मिला तो आप बोलते हो नन ऑफ these, ठीक है। और आप सेम दूसरा भी वही ही है, मतलब आपके पास कोई ना कोई आंसर है बट वो ऑप्शन में नहीं मिला, चाहे वो आइदर और वाला आंसर क्यों ना हो, ठीक है। तो लास्ट में नन ऑफ these को ही ले लेते हैं, तो दोनों सेम ही बात है बट वो थोड़ी सी आइदर और से रिलेटेड है। तो जब हमारा आंसर आइदर और आता है वो मिल जाए तो ठीक है, वरना सी एन डी आता है वो नहीं आता तो नन ऑफ these आता है। तो एक तरीके से नन ऑफ these वही है कि जब आपके पास कोई आंसर है बट आपको वो ऑप्शन में ही नहीं मिलता तो आप सीधा किसकी तरफ आते हो, none is true, none of these में, ठीक है। और नन इज ट्रू कुछ नहीं है, जब कोई आंसर ही नहीं होता तो नन इज ट्रू को ले लिया जाता है। I hope ये बात आपको समझ में आ चुकी होगी अभी तक। अभी भी लग रहा है नहीं इसमें कोई डाउट रह गया है तो आगे आने वाले क्वेश्चंस में वो क्लियर हो जाएगा। फिर भी ना हो तो कमेंट करना, मैं वहां पर रिप्लाई करूंगी। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर एट। चलो भाई अब बहुत अच्छे से आ गई है समझ में। वीडियो पॉज करो, खुद से करो और फिर ऑप्शन आप मैच करिएगा कि आपका आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो अब चेक कर लेते हैं। फर्स्ट हमारा कंक्लूजन है एस और एच। चेक किया भाई रिलेशन तो है ग्रैंडफादर का, तो S is greater than H ऐसा ही दिया है, इसीलिए फर्स्ट कंक्लूजन बिल्कुल हो गया भाई सही। सेकंड है W is greater than H। अगर मैं स्टेटमेंट में देखूं तो रिलेशन तो है ग्रैंडफादर का है, W is greater than H, तो सेकंड हो गया हमारा वो भी सही। थर्ड वाले पे आते हैं। अगर मैं अपना थर्ड ऑप्शन देखूं तो आर और डब्ल्यू की बात हो रही है, मतलब आर और डब्ल्यू की बात हो रही है, तो रिलेशन तो है ग्रैंडफादर का है, R is less than W, तो थर्ड भी बिल्कुल हो गया सही। फोर्थ है M is greater than T, तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में एम और टी को देखूं, एम और टी, एक सेकेंड, एम और टी को अगर मैं देखूं तो येस नो, इनके बीच में तो रिलेशन ही नहीं है, फैमिली डिफरेंट, तो हमारा फोर्थ हो गया गलत। तो हमारा अभी फर्स्ट सही है, सेकंड सही है, थर्ड सही है, मतलब हमें जो आंसर ऑप्शन में चाहिए वो चाहिए only one two three are true, ठीक है, ये आंसर चाहिए। आई ऑप्शन में ऐसा तो मिला नहीं, ओनली वन और टू मिला नहीं, हम ऐसे थोड़ी लेंगे, हमारा तो तीसरा भी सही है, तीसरा अलग मिल रहा है, तो दो ऑप्शन भाई एक साथ टिक नहीं होते हैं, ठीक है, एग्जाम में। तो हमारे पास आंसर है, इन्होंने वैसा ऑप्शन नहीं दिया तो हम किसकी तरफ जाएंगे भाई, नन ऑफ these. तो इसका आंसर क्या आएगा, ए आएगा। अब समझ में आ रहा है? ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन।
क्वेश्चन नंबर 9 में स्टेटमेंट नहीं बनी हुई है, फटाफट स्टेटमेंट बना लेंगे जो कि आप पढ़ चुके हो। अगर आपको लगता है कि आपको अभी तक स्टेटमेंट बनानी नहीं आई है तो लेक्चर 2 में स्टेटमेंट बनाना सिखाया है, आप चेक कर सकते हो। L is greater than equals to Y, Y is greater than A. Okay, फटाफट चेक करेंगे हम हमारे फर्स्ट कॉन्क्लूजन को। फर्स्ट कॉन्क्लूजन में बात हो रही है वाई और एन में, वाई और एन। ओके, तो अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं तो ये है वाई और एन, ठीक है। यहाँ से जाएं तो लेस लेस रिलेशन तो है, ग्रैंड फादर सॉरी फादर का रिलेशन है, तो रिलेशन है Y is less than equals to N, ये रिलेशन है, इसने दिया ये, तो ये हो गया गलत, ठीक है। सेकंड में देखें एम ग्रेटर एन डायरेक्ट है बट फैमिली डिफरेंट है, गलत हो गया। थर्ड में देखें फिर एन और वाई की बात है, तो ये रिलेशन था, ये दिया है, गलत हो गया। एम ग्रेटर ए, तो अगर एम ग्रेटर ए देखा जाए तो greater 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 yes grandfather और ग्रेटर एम की तरफ, तो यस फोर्थ हो गया सही, फोर्थ सही, बट फर्स्ट और थर्ड एक आइदर और कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रहा है क्योंकि वाई लेस देन अलग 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 दे दिया है और वाई इक्वल्स टू एन अलग दे दिया है, तो यहाँ आइदर और बन गए। अब अपना आंसर एक बार खुद लिखो, आंसर है क्या? आंसर है ओनली फोर्थ एंड आइदर 1 और 3। ऑप्शंस देखते हैं, क्या ऐसा कोई ऑप्शन है? यस भाई ऑप्शन है ऐसा, एक ही ऑप्शन में वो सब चीजें दे दी जो हमारा आंसर है तो वही लिया जाएगा, ठीक है। अगर ये नहीं होता तो यहाँ पे कोई आंसर नहीं है, वैसे अगर ये नहीं होता तो नन ऑफ दीज ऑप्शन जरूर होता तो वो ले लिया जाता। क्लियर होगी बात भाई? ओके, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, स्टेटमेंट बना लेंगे फटाफट। P F greater than equals to U and less than T. Y और P, Y और P में रिलेशन देखें तो भाई फैमिली डिफरेंट, तो हमारा जो फर्स्ट कॉन्क्लूजन है वो हो गया गलत। सेकंड T और F, T और F greater less family different गलत हो गया। O और T, O और T greater greater less family different तो गलत हो गया। P और U, P और U greater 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 yes relation तो है, बट P और U में फादर बड़े आ रहे हैं, बट ये ग्रैंड फादर दे रहा है तो ये भी गलत। अब पहले अपना आंसर लिखो भाई, क्या आंसर है। अब आंसर तो है ही नहीं क्योंकि सब गलत है, तो सीधा सीधा आंसर क्या आएगा, नन इज ट्रू।
यहाँ पर एक और बात मैं क्लियर कर दूं, एक होता है नन फॉलोज और एक होता है नन इज ट्रू, तो दोनों सेम है, कोई फर्क नहीं है। तो नन ऑफ दीज दिया हो या नन फॉलोज दिया, नन इज ट्रू दिया हो या नन फॉलोज दिया हो, दोनों बातें सेम है। दोनों ही केस में कोई आंसर नहीं होता है हमारे पास, दिए हुए सारे कॉन्क्लूजन्स हमारे गलत होते हैं। उस केस में हम नन फॉलोज बोलें या नन इज ट्रू बोलें, सेम बात है। क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे जाने से पहले मैं एक और बात समझाना चाहती हूँ, ध्यान देना प्लीज। और तो वो वाली बात समझाने के लिए मुझे थोड़ा सा ऑप्शन में चेंज लाना पड़ेगा। तो पहले मैं बना लेती हूँ फटाफट स्टेटमेंट। ओके, चलो चेंज कर देते हैं जो मुझे समझाना है, इनको भूल जाओ, ठीक है। मैं अपने नए ऑप्शन ले रही हूँ, फर्स्ट ऑप्शन। चलो चेक करते हैं भाई, और एक एफ ऑप्शन यहाँ ऐड कर रही हूँ, सी एन टी। आंसर देंगे खुद से, थोड़ा सा बता चुकी हूँ ये पहले, इसी के साथ एक और बात बताऊंगी। बात हो रही है एफ और पी की, स्टेटमेंट में आए एफ और पी में रिलेशन है, F is less than equals to P, but ऐसा नहीं दिया, गलत हो गए दोनों, बट फादर का रिलेशन है और इन दोनों को अलग अलग दिया है, तो ये फर्स्ट आइदर और केस को सेटिस्फाई करते हैं, इसलिए मिल के बना दिया आइदर और। हमने चेक किया क्या हमें आइदर वन और टू मिल रहा है, नहीं मिल रहा, तो जो बात बताई थी आइदर और होता है तो वो ऑप्शन में मिल जाए तो अच्छा है, ना हो तो अगला ऑप्शन क्या होता है भाई, सी एंड डी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, एफ। अब मान लो एफ ऑप्शन नहीं होता तो जब हमारा आंसर आता है आइदर और, वो ना मिले तो सी एंड डी, ना मिले तो क्या आता है नन ऑफ दीज, तो ऐसे केस में आंसर क्या आ जाता, ए। यहाँ तक समझ आया? एक और बात समझानी है, ध्यान देना प्लीज। ओके, अब फिर से मैं थोड़े से अपने ऑप्शंस ऐड करूंगी वो वाली बात समझाने के लिए। तो मेरा जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है ध्यान दें। चलो भाई पहले चेक करते हैं। तो और पी में रिलेशन है फादर का, ग्रैंडफादर दिया है, फर्स्ट गलत, थर्ड गलत, चिल्ड्रन दिया है, बट ये दोनों मिलके क्या बना देंगे, आइदर और। अगर मैं सेकंड ऑप्शन को चेक करूं, T is greater than U, तो yes T is greater than U, yes बिल्कुल सही है, तो सेकंड सही हो गया। अब यहाँ बात समझना प्लीज, बहुत ध्यान से ये वाली बात समझिएगा, इसमें डाउट हो जाता है, ध्यान देना। अब पहले अपना आंसर लिखते हैं। जो हमारा आंसर है वो है only second and either one और थ्री। क्लियर? तो ऐसा ऑप्शन हमको अगर मैं चेक करूं इन फिफ्थ में नहीं मिल रहा। एक ऑप्शन और मैं ऐड कर देती हूँ सी एन टी, बट जो मेरा आंसर है वो मुझे ऑप्शन में नहीं मिल रहा। अब ध्यान देना, अब यहाँ आइदर और है इसलिए सी एन डी नहीं होएगी सेकंड प्रेफरेंस। क्यों? क्योंकि आइदर और के साथ एक आंसर भी ऐसा है जो डेफिनेट, मतलब ओनली सेकंड, इंडिविजुअली रॉन्ग, तो सी एन डी तो कभी भी नहीं बोल सकते। C N D means find ही नहीं किया जा सकता, बट ओनली सेकंड में फाइंड करने वाली कोई चीज़ ही नहीं है, सही है तो सही है। तो जब आइदर और के साथ कोई एक इंडिविजुअली ऑप्शन भी सही होता है और वो ऐसा ऑप्शन आपको पूरा नहीं मिलता ऑप्शंस के अंदर, तो सी एन डी तब आंसर नहीं आता, तब क्या आता है, नन ऑफ these. तो मान लो ये आंसर होता और यहाँ पूरा लिखा होता ओनली सेकेंड एंड आइदर वन और थ्री, तो वही लेते, नहीं मिला तो सी एन डी नहीं लेंगे अब भाई, ठीक है। सी एन डी आइदर और वाले केस में आना आता है और सिर्फ आइदर और ही होना चाहिए, फिर चाहे आंसर चार आइदर और क्यों ना हो, चार आइदर और मतलब आइदर वन और टू एंड आइदर टू और थ्री, बट सारे आइदर और ही होने चाहिए। बट कोई इंडिविजुअली अगर सही है तो सी एन डी आंसर नहीं आता। इस केस में भी आंसर क्या आएगा, ए। क्लियर हुआ? बहुत सारी बातें मैंने क्लियर कर दी। मैंने आपको none follows, none is true, C and D, only के साथ आइदर और है तब क्या करना है, और एक आपका रह गया नाइदर वन नो टू, वो कुछ भी नहीं होता, पहले पांच क्वेश्चन में किया, दो कॉन्क्लूजन्स होते हैं तो वो नाइदर वन पहला भी सही नहीं है और दूसरा भी सही नहीं है। क्लियर हो रही है बातें? ओके चलो भाई अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं, हमारे इलेवन टू फिफ्टीन जो कि कोडेड फॉर्म का क्वेश्चन है। तो फटाफट आप वीडियो पॉज करें और क्वेश्चन खुद करें और फिर अपने आंसर्स को मैच करें। तो हमारा पहला काम होता है जब भी कोडेड फॉर्म का क्वेश्चन आता है, हम अपने सिंबल्स को, हम अपने कोड्स को सिंबल्स में कन्वर्ट करते हैं। तो प्लस बोलता है एक्स इज नॉट स्मॉलर, छोटा नहीं है, तो या तो बड़ा होगा या तो बराबर होगा। कॉपीराइट बोलता है ना तो बड़ा है और ना ही बराबर है, तो छोटा होगा।
अगला बोलता है हैश, मतलब ना तो छोटा है ना तो बराबर है, तो बड़ा होगा, तो हैश का मतलब हो गया ग्रेटर। अगला है परसेंटेज, परसेंटेज बोलता है ग्रेटर नहीं है तो या तो छोटा होगा या तो इक्वल होगा। Okay, last at the rate बोलता है कि X is neither greater nor smaller, मतलब होगा इक्वल। ठीक है, अब हमने क्या करना है, हमारा पहला काम फटाफट हमें अपने सिंबल्स को चेंज करना है, तो हैश फटाफट करेंगे। ठीक है, थोड़ी सी स्पीड बढ़ाएंगे, greater, greater than equal, equal and less than equal. अब बना लें statement, P is greater B, B के साथ Q add है, B is less than equals to Q। Okay, फिर B के साथ J connect है, तो मैं यहाँ बना लेती हूँ स्टेटमेंट क्योंकि नीचे की तरफ कनेक्ट करना पड़ेगा। B के साथ हमारा J connect है तो B is equals to J, okay हो गया कनेक्ट। फिर J के साथ F connect है तो J is less than equals to F, ये बन गई हमारी स्टेटमेंट। अब हमें चेक करना है भाई हमारे कॉन्क्लूजन, कॉन्क्लूजन्स को भी फटाफट इनके कोड्स को सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। ग्रेटर, इक्वल, ग्रेटर और greater than equal. First conclusion, F greater B, F is greater B, गलत, क्योंकि फादर रिलेशन है, ग्रैंडफादर दिया है, फर्स्ट कॉन्क्लूजन हो गया गलत। सेम एफ और बी है, वहाँ पे फादर दिया है, चिल्ड्रन दिया है, बट यहीं से मुझे क्लियर हो गया कि ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे, आइदर और बनाएंगे। मतलब अभी तक हमें दो आंसर मिल गए हैं, आइदर वन और टू। थर्ड बोल रहा है P is greater J, P is greater J, yes ऐसा है तो थर्ड हमारा सही हो गया। Q greater than equals to F, अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं तो यस ये भी सही हो रहा है, नो गलत हो रहा है, क्योंकि इधर से जाते हैं तो ग्रेटर आता है, बट जैसे जैसे इधर जा रहे हैं ना तो लेस आ रहा है, मतलब फैमिली जो है वो डिफरेंट हो रही है। तो हमारा फोर्थ क्या हो गया, गलत हो गया। मतलब अगर हम अपना आंसर लिखें बिना ऑप्शंस देखे तो आंसर होना चाहिए only third and either one और ट्रू टू। चेक करते हैं भाई, नहीं मिला ऑप्शन, नहीं मिला। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग ओनली थर्ड अलग मिल रहा है, आइदर वन और टू अलग मिल रहा है, बट हम ऐसा नहीं कर सकते, हमारे सारे आंसर एक ही ऑप्शन में होनी चाहिए। और अभी पिछले स्लाइड में मैंने आपको क्लियर किया था, आइदर और के साथ कोई इंडिविजुअली वाला आंसर अगर आ जाता है तो ऐसे केस में अगर वो ऑप्शन में नहीं मिलता तो हमारा आंसर क्या आता है, none of these, C and D नहीं आता। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा ई। ठीक है भाई, क्लियर हुआ आप सबको? ओके, आगे बढ़ते हैं। इलेवन टू फिफ्टीन सारे कोडेड फॉर्म के क्वेश्चन है, तो खुद करिए वीडियो पॉज और फिर अपने आंसर्स को आप चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, फटाफट हम अपने कोड्स को मैं यहाँ लिख देती हूँ ताकि आपके लिए इजी हो जाए। वैसे तो अभी आप खुद से अगर कर रहे हो तो नोटबुक पे आपने अब तक लिख भी लिया होगा। ओके, तो ये थे हमारे कोड्स।
ओके, एक और था हमारा परसेंटेज लेस देन इक्वल। तो फटाफट आप कन्वर्ट करेंगे, percentage less than equal plus greater than equal at the rate equal copyright less. Statement बनानी है तो B is less than equals to E greater than equals to K equals to R less than Z. यहाँ पर कन्वर्ट करना है तो less than equal greater, equal और परसेंटेज है, फिर इसका मतलब हो गया लेस देन इक्वल। फटाफट चेक करो भाई। फर्स्ट अगर हम अपना कंक्लूजन चेक करें जिसमें बात हो रही है E less than equals to R, तो E is greater than equals to R आ रहा है, लेस नहीं आ रहा, तो फर्स्ट हो गया गलत। जेड ग्रेटर ई, तो फैमिली डिफरेंट है तो यहाँ पे गलत हो जाएगा ये भी। E equals to R, no, यहाँ पे फादर का रिलेशन है, चिल्ड्रन गलत हो गया। B less than equals to R, तो अगर मैं यहाँ करूँ तो फैमिली डिफरेंट हो रही है बी और आर में, तो हमारा फोर्थ भी गलत हो गया भाई। अब, अब तो कोई भी सही नहीं आया, और अगर मैं आइदर और चेक करने लगूं तो आइदर और भी आंसर नहीं आ रहा है, क्योंकि आइदर और तब बनता ना जब इस ग्रैंडफादर को अलग अलग दे दिया होता, बट ऐसा भी कुछ नहीं हो रहा है, तो चारों गलत, नो आंसर, आपके पास कोई आंसर नहीं है। तो मैंने क्या बोला, जब कोई आंसर नहीं होता तो क्या आंसर आता है, नन इज ट्रू या फिर नन फॉलोज, ठीक है। तो ए आंसर आ गया इसका। बट मैं आपको एक और बात बता दूं, अगर ये भी नहीं होता तो नन ऑफ these, वही बात, नन ऑफ दीज मतलब आंसर आपके पास जब कोई ऑप्शन ही नहीं मिल रहा जो आपको चाहिए तो आप नन ऑफ दीज ले लेते हो, ठीक है, वो लास्ट प्रेफरेंस होती है, बट उससे पहले क्या क्या प्रेफरेंस होती है वो आपको पता होनी चाहिए। तो सारे गलत हो गए तो नन इज ट्रू, या इसकी जगह नन फॉलोज भी लिखा होता तो सेम बात होती, तो आंसर हो गया हमारा ए। फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, तो यहाँ पे फटाफट ले लेते हैं हमारा plus is greater than equal, copyright is less. एक सेकेंड, हम्म, तो क्या था हमारा, जो प्लस है वो ग्रेटर देन इक्वल है, कॉपीराइट जो है हमारा वो है ग्रेटर, सॉरी लेस, हैश है हमारा ग्रेटर, परसेंटेज है हमारा लेस देन इक्वल, और एट द रेट है हमारा इक्वल। फटाफट चेंज करेंगे, at the rate equal, Greater, greater than equal and less. तो यहाँ पे हमारी स्टेटमेंट बन गई B is equals to F greater than Q greater than equals to P and P is less than M। ठीक है, आप फटाफट कॉन्क्लूजन्स को पहले चेंज करेंगे और फिर हम अपने स्टेटमेंट uh, से चेक करेंगे कि क्या आंसर आएगा। तो एक बार आप ट्राई करो। तो हम अपने कॉन्क्लूजन्स को चेंज चेंज करते हैं। तो यहाँ पर भी अगर हम चेंज करें तो आएगा greater, less, greater than equal और लेस। ठीक है, स्टेटमेंट बन चुकी है, फटाफट चेक करो भाई। तो M is greater F, अगर मैं अपनी स्टेटमेंट में देखूं M और F तो फैमिली डिफरेंट है भाई, फर्स्ट हो गया गलत। P less than F, relation तो है ग्रैंडफादर का और लेस इसकी तरफ आ रहा है, बिल्कुल सही है, ऐसा ही दिया है तो सेकंड सही हो गया। B is third greater than equals to P, B और P में रिलेशन है बट ग्रैंडफादर का है, इसने दिया है फादर, इसीलिए थर्ड वाला भी क्या हो गया, गलत हो गया। फोर्थ की अगर बात करूं तो Q less than B है, रिलेशन Q और B में है और ग्रैंडफादर का ही है और Q की तरफ लेस, तो यस हमारा फोर्थ सही है। ऑप्शन बिना देखे अगर आंसर होगा तो होगा only second and fourth are true. क्या ऐसा दिया है? यस ऐसा दिया है, इसीलिए आंसर क्या हो गया, सी हो गया। अगर ये ऐसा नहीं होता तो आंसर है, नहीं दिया तो नन ऑफ these आ जाता। अब आपको समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, फटाफट लिख लेते हैं। प्लस का मतलब था greater than equal, copyright is less, hash is greater, at the rate is equal and percentage is less than equal. फटाफट करेंगे, greater, equal, less, greater than equal. Statement बना लें, L greater than M equals to N less than F greater than equals to P. Conclusions के कोड्स को सिंबल में कन्वर्ट करते हैं, less, less, greater and greater. P less than N, तो P is less than N, no, family different, first conclusion गलत। F less than M, yes बिल्कुल सही है। थर्ड को अगर देखें, N greater L, N less L आ रहा है, ग्रेटर नहीं आ रहा है, इसलिए थर्ड भी गलत। L greater F, L is greater है, फैमिली डिफरेंट, तो फोर्थ भी गलत। तो आंसर सिर्फ सेकंड सही है हमारा, ओनली सेकंड है। अब अपने ऑप्शंस को देखते हैं, ऐसा इसने नहीं दिया, अब नन फॉलोज और none of these, none follows तो ये इसका कहने का मतलब है सारे कॉन्क्लूजन गलत है, बट नहीं, हमारा क्या सही है, सेकंड सही है। तो आपके पास आंसर है बट वैसा आंसर ऑप्शन में नहीं है, तो हमारा आंसर आएगा नन ऑफ these, मतलब ई। क्लियर हुआ? कोडेड फॉर्म का लास्ट, इसके बाद न्यू पैटर्न क्वेश्चन मैं पाँच क्वेश्चन लूंगी, ठीक है। प्लस का मतलब है ग्रेटर देन इक्वल, कॉपीराइट था हमारा लेस, हैश था हमारा, अ, ग्रेटर, परसेंटेज है हमारा लेस देन इक्वल और एट द रेट है हमारा इक्वल। तो हम फटाफट कन्वर्ट करेंगे अपनी स्टेटमेंट के सारे कोड्स को सिंबल में। Less than equal, equal, less, less than equal, greater than equal, greater, greater and less. Statement बना लेते हैं, P is less than equals to P, equals to N, less than G, less than equals to M. अब अपने फटाफट कॉन्क्लूजन्स को चेक करें। फर्स्ट कॉन्क्लूजन है N is greater than equals to B, N और बी, तो एन और बी यस रिलेशन है और N is greater than equals to B, बिल्कुल ऐसा ही दिया है, फर्स्ट सही हो गया। G is greater P, yes relation है, जी इज ग्रेटर पी और बिल्कुल वैसा ही है जैसा दिया है, सेकंड सही हो गया। M is greater N, M is greater N, तो स्टेटमेंट में यस रिलेशन है और ग्रैंडफादर का है और ग्रेटर भी एम की साइड है, यस, थर्ड भी बिल्कुल सही हो गया। P is less than M, तो पी और एम में भी रिलेशन है और वो भी ग्रैंडफादर का और less P greater M, yes बिल्कुल सही, चारों सही और चारों सही, यस। तो हमें ऑप्शन मिल रहा है हमारा E option, all conclusions are true, तो आंसर क्या आएगा, ई आएगा। आगे बढ़ते हैं सिक्सटीन टू ट्वेंटी। अब ये थोड़ा सा अलग है, अलग देखो, अलग मतलब क्वेश्चन को देने का तरीका अलग है, बाकी बातें वही है जो आप पढ़ चुके हो। क्लियर? ओके, तो स्टार्ट करते हैं। अब क्वेश्चन के अंदर बोलता है कि देखो, अब ये क्वेश्चन है आपका और ये आपके पांच ऑप्शंस हैं, मतलब आप पांच एक तरीके से कॉन्क्लूजन्स हैं, इनमें आपको आंसर देना है। अब क्वेश्चन के अंदर बोलता है कि इनमें से कौन सा एक्सप्रेशन होगा कि R less than equals to P does not true, true नहीं होना चाहिए, R less than equals to P जो है वो गलत होना चाहिए। इनमें से किस वाले एक्सप्रेशन में ऐसा हो रहा है, बिना लिखे सॉल्व करना है। फर्स्ट में चेक करा R is less than equals to P, ये तो सही आ रहा है, तो यहाँ तो सही आ रहा है, ये आंसर नहीं आएगा।
R is less than equals to P, इधर भी सही आ रहा है, समझ रहे हो ना कैसे, बेसिक है भाई ये तो आप पढ़ चुके हो। Father father children grand, sorry father बड़े हो गए, लेस आर की तरफ है, तो ये सही हो गया ना। थर्ड में अगर चेक करें तो आर यहाँ पे भी सही हो रहा है। फोर्थ में अगर चेक करें, फोर्थ में गलत हो रहा है क्योंकि फैमिली डिफरेंट है, तो फोर्थ में नहीं हो पा रही ये बात, ठीक है। और अगर मैं फिफ्थ में देखूं तो हमारे फिफ्थ में भी सही हो रहा है, मतलब R less than equals to P हमें सही मिल रहा है, बट हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या चाहिए, ट्रू नहीं चाहिए, तो ये किसमें ट्रू नहीं मिला, फोर्थ में ट्रू नहीं मिला, तो आंसर क्या हो गया, डी हो गया। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, इफ द एक्सप्रेशंस, मतलब ये हमारी स्टेटमेंट्स है, ठीक है, कनेक्ट कर लेते हैं इन सारी स्टेटमेंट को, बन गई एक स्टेटमेंट एन, ओके एन और क्यू, तो less than equals to N. चलो भाई, अब ये बोल क्या रहा है, इनमें से कौन सा combination will be definitely true, ठीक है। और आपको मैं ये बात बता चुकी हूँ, चाहे ट्रू हो चाहे डेफिनेटली ट्रू हो, बोथ आर सेम, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, देगा वो आपको कंफ्यूज करने के लिए, बट आपको नहीं होना। इन सारे ऑप्शन में ट्रू देखना है कौन सा आता है, एन इक्वल्स टू आर, तो एन और आर में रिलेशन ही नहीं है, गलत। P less than N, yes इससे सही आ रहा है। और भी ऑप्शन चेक कर लेते हैं ताकि आपको समझ आ जाए, बट अगर आप एग्जाम में कर रहे हो तो यहीं पे खत्म होगी बात, बी आंसर आ जाता। T equals to N, family different, गलत। P less than S, family different. तो इस एक्सप्रेशन से ये किसमें सही आ रहा है, कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है, बी। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, बी हो गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 आ, बोलता है इनमें से कौन सा जो आपको कॉन्क्लूजन्स दे रखे हैं हमारे ऑप्शंस में वो डेफिनेटली ट्रू है, मतलब ट्रू है अकॉर्डिंग टू दिस एक्सप्रेशन। तो चेक करते हैं, A is greater D, A is greater D, family different, गलत। E is greater than equals to C, no, E is greater C आ रहा है, इक्वल नहीं आ रहा है साथ में, तो गलत हो गया। B is greater than equals to D, family different, गलत। A is greater C, yes A is greater C है ना, क्योंकि ये ग्रैंडफादर, ये फादर और ग्रैंडफादर बड़े, ग्रेटर ए की साइड, तो आंसर कौन सा आ जाएगा यहाँ पर, डी आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 में बोल रहा है दिए हुए एक्सप्रेशंस जो हैं ऑप्शन में उनमें से Q less than R does not true, true नहीं होना है, नहीं हो रहा है, वो वाला ऑप्शन बताएं। तो Q is less than R according to first हमारा जो कंक्लूजन है उसमें तो सही हो रहा है, सही हो रहा है तो हमारा आंसर नहीं है क्योंकि हमें सही नहीं चाहिए। Q ग्रेटर आर हो रहा है, लेस आर नहीं हो रहा, तो, तो ये तो सही हो गया, हमारा आंसर आ गया। समझ रहे हो बात को? यहाँ अगर मैं देखूं अच्छा ट्रू नहीं चाहिए ना, तो बट यहाँ पर अगर मैं देखूं तो Q ग्रेटर R हो रहा है और हमें चाहिए Q लेस देन R, तो इसका मतलब समझ आई बात, तो यहाँ पर सही नहीं हो रहा, तो आंसर कौन सा आ गया, B आ गया। और ऑप्शंस भी चेक करना चाहो तो एक बार कर लो। थर्ड हमारे ऑप्शन में Q लेस देन R ही आ रहा है तो सही आ रहा है जबकि हमें गलत चाहिए। अगर मैं अपने फोर्थ ऑप्शन में देखूँ यहाँ भी सही आ रहा है जबकि हमें गलत चाहिए। फिफ्थ ऑप्शन में भी सही आ रहा है जबकि हमें गलत चाहिए, तो हमें गलत सिर्फ बी ऑप्शन में मिल रहा है क्योंकि वहाँ Q ग्रेटर R है, हमें क्या चाहिए Q लेस देन R, तो इसीलिए आंसर क्या आ गया, B आ गया। लास्ट क्वेश्चन, अब देखो भाई, अब दिए हुए एक्सप्रेशंस में जो कि हमारे ऑप्शंस में है उसमें m less than r definitely false, समझने वाली बात है भाई, इस पे एक पूरा लेक्चर है मेरा, अगर किसी को नहीं पता डेफिनेटली फॉल्स और फॉल्स में क्या फ़र्क है, क्योंकि दोनों में बहुत फ़र्क है, ठीक है, तो प्लीज़ आप वो लेक्चर देख लीजिएगा, वो हमारा Lecture 9 है, मतलब इससे पिछला लेक्चर ही मैंने ये क्लियर किया था कि फॉल्स, ट्रू, डेफिनेटली ट्रू और डेफिनेटली फॉल्स, ये सब चीज़ें क्या होती हैं। तो डेफिनेटली फॉल्स, ठीक है, तो डेफिनेटली फॉल्स होता है कि स्टेटमेंट में हंड्रेड परसेंट सही हो वो बात, ठीक है, तो वो डेफिनेटली ट्रू फॉल्स होता है। क्लियर? अभी देखो अगर किसी को नहीं आता तो क्या पता इस क्वेश्चन से आपको समझ आ जाए। तो अगर मैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन में देखूं, फर्स्ट मेरे ऑप्शन में देखूं तो फैमिली ही डिफरेंट है, गलत। अब फैमिली डिफरेंट है मतलब एम और आर में स्टेटमेंट में कोई रिलेशन नहीं है, तो ये ना ये बस फॉल्स हुआ, डेफिनेटली फॉल्स नहीं हुआ। सेकंड में देखें तो एम जो है वो ग्रेटर आ रहा है, मतलब हंड्रेड परसेंट रिलेशन है स्टेटमेंट में और हमें ये चाहिए, तो गलत नहीं, यहाँ ये डेफिनेटली फॉल्स होता है, ठीक है, क्लियर हुआ? मतलब डेफिनेटली फॉल्स मतलब आप इसको प्रूफ दे पाते हो कि ले इसलिए गलत है कि यहाँ तो एम ग्रेटर आ रहा है, तू कैसे लेस देन आर बोल देगा, तो वो डेफिनेटली फॉल्स होता है। तो बी एक डेफिनेटली फॉल्स है क्योंकि यहाँ एक ऑप्शन है बी एंड सी, तो मुझे चेक करना पड़ेगा भाई सी ऑप्शन भी, अगर नहीं हुआ तो सिर्फ बी आ जाएगा। तो अगर मैं सी में देखूँ तो एम ग्रेटर आर रिलेशन है बट वो नहीं जो आप दे रहे हो, तो ये डेफिनेटली फॉल्स हो जाता है। फोर्थ भी चेक करना चाहो तो कर सकते हो, फैमिली ही डिफरेंट तो रिलेशन ही नहीं है, मतलब जब रिलेशन नहीं है तो लेस ग्रेटर इक्वल कुछ भी हो सकता है, तो मैं खुद श्योर नहीं हूँ अपनी स्टेटमेंट से, तो मैं नहीं बता सकती कि ये डेफिनेटली फॉल्स होगा, बट ये बता सकती हूँ कि ये फॉल्स होगा। तो बी और सी जो है वो डेफिनेटली फॉल्स हो जाएंगे। क्लियर हुआ? तो ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको 20 क्वेश्चंस बताए और उन 20 क्वेश्चंस में बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं मैंने। None of these, none is true, none follows, सी एंड डी ओनली के साथ कोई आइदर और आता है। तो प्लीज़ अभी भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि अगर ये आपको एग्जाम में फाइव मार्क्स का मिले तो एक भी आपका नंबर कट हो। ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो Inequality में नंबर कट कर देती है। आता होता है बट ऑप्शन कौन सा चूज़ करे वहाँ पे गलती हो जाती है। ठीक है, मैंने पूरा कोशिश किया कि ऐसा आपके साथ ना हो, आप कंफ्यूज ना हो। फिर भी आपको लगता है कि नहीं मेरे को ये डाउट रह गया है तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, मैं बहुत खुशी से आपका रिप्लाई करूंगी ताकि आपके जो नंबर हैं वो कट ना हो। Okay, thank you for this video. अगली वीडियो में मिलते हैं।